नमस्ते दोस्तों। दोस्तों, आज उत्तराखंड में प्रदेश मंत्रिमंडल की बैठक थी और इसमें काफ़ी मुद्दे जो थे वो उठाए गए और कुछ मुद्दे जो जिन पे चर्चाएँ हुई और उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहले तो जो इसमें पॉइंट है ये है अटल उत्कर्ष विद्यालय जो हैं उनमें सीबीएसई मान्यता की बात की गई। तो इसके बारे में बता देता हूँ, जो उत्तराखंड में अभी काफ़ी अटल उत्कर्ष विद्यालय बनाए जा रहे हैं। अभी ये प्रोसेसिंग है, चल रहे हैं अभी ये। काफ़ी जो पुराने विद्यालय हैं उनको कन्वर्ट करके भी अटल उत्कर्ष विद्यालय बना दिए जाएंगे। तो इनका कहना है कि उनको सीबीएसई से मान्यता मिलनी चाहिए, ठीक है। दूसरा है उत्कर्ष अटल उत्कर्ष विद्यालयों में शिक्षकों की तैनाती। अब उसके लिए टीचर्स भी चाहिए तो इसके बारे में भी चर्चा हुई थी। फिर नेक्स्ट है अटल उत्कर्ष विद्यालयों में पर्याप्त प्रचार के संबंध में, यानी कि काफ़ी जो लोग हैं वो इसके बारे में जानते ही नहीं है तो इसके बारे में प्रचार किया जाएगा कि अटल उत्कर्ष विद्यालय हैं क्या चीज़, ओके। और उसके बाद है निदेशालय स्तर पर अटल उत्कर्ष विद्यालय में मॉनिटरिंग के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है प्रधानाचार्य प्रधानाध्यापकों की तैनाती, ओके। उसके बाद फीस एक्ट वगैरह ये तो आ, आपको पता ही है। यहाँ पे एट्थ पॉइंट देखिए आप, ये है योग्य योग्यताधारी शिक्षा मित्रों के समायोजन के संबंध में। अभी जो शिक्षा मित्र लगे हुए हैं उनको परमानेंट करने की सोचा जा रहा है। अब ये कैसे सोचा जा रहा है, ये देखिए आप ब्रैकेट में लिखा हुआ है, हिमाचल प्रदेश के संबंध में दिए गए माननीय उच्च न्यायालय के निर्णय के क्रम में। अब ये केस क्या है ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए हिमाचल प्रदेश में क्या हुआ था कि जो गेस्ट टीचर थे हिमाचल प्रदेश में, उन वहाँ पे हिमाचल प्रदेश ने एक स्पेशल एक्ट निकाला और उन गेस्ट टीचर को इन्होंने हिमाचल प्रदेश ने परमानेंट कर दिया था, ओके। अब वही चीज़ यहाँ पे उत्तराखंड भी सोच रहा है और यहाँ पे जो गेस्ट टीचर हैं और लगे हुए हैं जो, और उनमें से ही ये लोग सोच रहे हैं कि हम लोग उनको परमानेंट करें जैसे कि हिमाचल प्रदेश में किया है, ठीक है। इसलिए ये हिमाचल प्रदेश के बारे में लिखा गया है यहाँ पे। तो हिमाचल प्रदेश में ऐसा हो चुका है और ऐसा जे एंड के में भी हुआ है। तो जैसे हमारे यहाँ कुछ ज़्यादा ही हमारे जो नेता लोग बोलते रहते हैं कि एग्ज़ाम वगैरह, तो Himachal Pradesh and J and K में ऐसा हो चुका है कि वहाँ पे जो गेस्ट टीचर हैं उनको स्पेशल एक्ट एक निकाला और उनको उन्होंने परमानेंट कर दिया, ठीक है। नाइन्थ पॉइंट देखिए, जो अशासकीय विद्यालय में आयोग के माध्यम से नियुक्तियाँ, या अशासकीय विद्यालय जो मैंने आजकल निकल ही रही हैं रिक्तियाँ, ठीक है, इन जो जिन्हें हम सेमी गवर्नमेंट स्कूल्स बोलते हैं, तो इन स्कूल्स में अभी तक क्या होता है कि आप लोग फॉर्म भरते हैं, फिर टॉप सेवन कैंडिडेट्स को बुलाया जाता है एंड उसमें से एक का सिलेक्शन होता है किसी सब्जेक्ट के लिए। लेकिन फ़िलहाल इन्होंने कहा है कि अब ऐसा होगा कि यूके ट्रिपल एस सी को दे दिया जाएगा और यूके ट्रिपल एस सी फिर एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगा, ठीक है, सेमी गवर्नमेंट स्कूल के, एंड फिर कोई निकलेगा। जैसे यूपी में हो रहा है तो यूपी में भी अशासकीय विद्यालयों की रिक्तियाँ आई हुई हैं और बच्चे फॉर्म भरेंगे, फिर एग्ज़ाम कंडक्ट होगा, देन उसके बाद फिर मेरिट वाइज आपका सिलेक्शन होगा। और ये एक अच्छा प्रोसेस भी है, इससे धांधली थोड़ा कम हो जाएगी। जैसे उत्तराखंड में बहुत ज़्यादा होता है ऐसा, जैसे कि मैंने पहले वीडियोस में बताया, काफ़ी पैसा चलता है यहाँ पे अशासकीय विद्यालयों में। उसके बाद P T P T A शिक्षकों के संबंध में B B R C C R, ये तो आप जानते हैं। और, और चयन की पदोन्नत वेतन वगैरह ये सब बढ़ेंगे। आप लोग देखिए सिक्सटीन पॉइंट, ठीक है, तो यहाँ पे जो सहायक प्राथमिक जो अध्यापक हैं की नियुक्तियों की प्रक्रिया, अभी आप लोग जानते हैं कि आप लोगों ने पीआरटी के फॉर्म भरे हैं लगातार दो बार, ठीक है। एक तो आपने भरा होगा अठारह उन्नीस में और एक अभी फ़िलहाल भरे हैं आप लोगों ने, और इनकी जो प्रक्रिया है वो रुकी हुई है क्योंकि कोर्ट में है ये, आप लोग इसके बारे में सब जानते होंगे। अभी क्या हुआ है कि गवर्नमेंट ने बोला तो है उत्तराखंड की हम लोग कोर्ट से परमिशन लेके इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाएंगे, और इस बात इस बारे में आज चर्चा भी हुई है, तो हो सकता है कि जल्द से जल्द गवर्नमेंट कुछ निर्णय लेगी। वैसे आप लोगों को बता दूं कि इसी महीने इसका फाइनल डिसीजन भी आने वाला है। अभी तो टेम्परेरी जो N I S D El Ed वाले हैं उनको फॉर्म भरने के लिए इजाज़त तो मिली हुई है कि यानी लिया जाएगा उनको, लेकिन फाइनल डिसीजन नहीं आएगा। अभी जो फाइनल डिसीजन है इसका ये आप लोगों को ट्वेंटी नाइन तक पता लग जाएगा, ठीक है। लास्ट है इसमें गेस्ट टीचरों का मानदेय। अभी जो गेस्ट टीचर हैं उत्तराखंड में, इनकी जो सैलरी है उसके बारे में भी थोड़ा चर्चा हुई है और उनकी सैलरी बढ़ाने के लिए बात की गई है। तो अभी आप लोगों को ये पता लग गया होगा कि गवर्नमेंट, क्योंकि इलेक्शन आने वाले हैं, कुछ ना कुछ करके दिखाना पड़ेगा। प्रीवियसली जो हमारे मंत्री थे वो बिल्कुल ही मतलब हर चीज़ को निगलेक्ट कर रहे थे, कैंडिडेट्स की सुन नहीं रहे थे, तो कोई डिसीजन नहीं ले रहे थे। लेकिन फ़िलहाल जो अभी नए हमारे सीएम बने हैं वो थोड़ा सा गंभीर हैं और विचार कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे ऐसा लगता है कि जल्द से जल्द आप लोगों को कोई ना कोई डिसीज़न तो पता चल ही जाएगा। वैसे <clears throat> हाई कोर्ट से पता चल जाएगा फाइनल डिसीज़न एनआईओएस के बारे में, क्योंकि एनआईओएस की वजह से रुका हुआ है आ, हमारा रिज़ल्ट जो है। लेकिन फ़िलहाल गवर्नमेंट और स्थिति स्पष्ट कर देगी इसकी। आप लोगों को एक दो दिन में इसके बारे में पूरी डिटेल मिल जाएंगी। ये तो फ़िलहाल आज जो चर्चा हुई थी उनके बारे में मैंने आप लोगों को बताया कि ये पॉइंट्स थे इनके पास और इस चीज़ पे चर्चा हुई है। तो देखते हैं कल तक पूरा हम लोगों को डेटा मिल जाएगा कि स्पष्ट पता लग जाएगा कि हुआ क्या है, ठीक है। Thank you everyone.